हेलो एवरीवन, मैं Mithun Singh स्वागत करता हूं आप सभी का। आशा करता हूं आप सभी बहुत अच्छे होंगे। JTET नियमावली के बारे में बात कर रहे हैं, 2024 को पारित कर दिया गया है। इसके क्या-क्या आउटकम है, यानी कि इस नियमावली को समझना है बिल्कुल आसान भाषा में। वीडियो थोड़ी सी लंबी होगी, समय निकाल कर देखना है और समझना है। ज़्यादा टाइम नहीं लूँगा मैं, 16 से 20 मिनट के अंदर मैं जो आपको ये सारी बातें डिस्कस करा दूंगा। और, और चैनल पे मैंने देख कर आया है 30 मिनट 35 मिनट तक ये चलाए जा रहे हैं, कोर्स बेचे जा रहे हैं। खैर ठीक है, कोर्स बेचना बुरी बात नहीं होती है। आगे देखिए JTET नियमावली 2024 के बारे में देखिए इंपॉर्टेंट बात यह है कि अभी जितने भी बच्चे सहायक आचार्य की परीक्षा दे रहे हैं या फिर आप इन फ्यूचर झारखंड में टीचर बनना चाहते हो तो भी आपको हर हाल में JTET की परीक्षा पास करनी होगी। अब देखिए नीचे कमेंट सेक्शन में कमेंट की बौछार आने वाली है, क्योंकि पूरे भारत से मेरे भाई बहन इस चैनल से जुड़े हुए हैं, तो उन सभी को मैं बताना चाहता हूं, आप बाहर के हो या कहीं और के भी हो, JTET की परीक्षा आप दे सकते हो नियमावली के अकॉर्डिंग। जो बातें लिखी गई है एज it is मैं आपको समझा रहा हूं। मुझे पता है ये बहुत सारे लोग क्वेश्चन करेंगे कि बाहर वाले यानी कि अदर स्टेट वाले इसे अप्लाई कर सकते हैं अथवा नहीं, तो अदर स्टेट एलिजिबल है, JTET की परीक्षा दे सकते हैं। मुख्य परीक्षा यानी कि जो सहायक आचार्य की यहाँ पे परीक्षा होती है उसमें क्या नियमावली निकलेगी, सरकार क्या नियमावली लेकर आएगी अगले बार, वो देखने वाली बात है। क्योंकि इस बार हाईकोर्ट के द्वारा जो है निर्देश दिया गया था कि झारखंड के ही निवासियों को यहाँ पे शामिल किया जाएगा, लेकिन झारखंड में जो हाई स्कूल की बहाली होती है, पीजीटी की बहाली होती है, उसमें हर राज्य के लोगों को यहाँ पे मौका मिलता है जनरल वाले कैटेगरी में। क्लियर है यहाँ तक सारी बातें। अब देखो आप लोगों से एक रिक्वेस्ट रहेगा, जो लोग भी इस वीडियो को बाहर से देख रहे हैं या कहीं से भी दिख रहे हैं, नीचे कमेंट करके आप जरूर लिखना। मैं बाबा धाम देवघर से ये वीडियो आप लोगों के लिए बना रहा हूँ, नीचे कमेंट करके आप जहां से भी देख रहे हो वो जरूर आप लिखें। चलिए आगे देखते हैं। और जो डाउट है आपका, देखिए मैं आपको एक बात बताऊं, अगर आपका कोई भी डाउट है तो उसे मन में रखने की जरूरत नहीं है, नीचे कमेंट सेक्शन में आपको पूछ लेना है अपना डाउट, ठीक है। यहाँ यू छूटा हुआ है, हाँ, कोई ट्रॉल मत करेगा। चलो फिर से लिख देता हूँ ताकि लोगों को लगे नहीं कि मुझे डाउट की स्पेलिंग नहीं आती, ठीक है। डाउट ये होता है। तो देखो नीचे आपको क्या करना है, कमेंट सेक्शन में पूछ लेना है about your doubt. But video पूरी देख लीजिए, फुल वीडियो आप देखोगे तो मैं आपको बताऊं 99% आपके सारे डाउट कंप्लीट हो जाएंगे। और मैं आपको बिल्कुल आपके क्रश की तरह इग्नोर करने वाला हूं अगर आपने वीडियो देखा नहीं और क्वेश्चन पूछा और वो बात मैंने वीडियो में बता रखी है तो मैं फिर उसका आंसर नहीं करूंगा कमेंट सेक्शन में। और आप लोगों से रिक्वेस्ट भी है, अपने भाइयों बहनों की हेल्प जरूर करें कमेंट सेक्शन में, ठीक है। तो नीचे कोई अगर सवाल पूछता है, अगर आपको उसका आंसर 100% पता है तो रिप्लाई जरूर कर दे, मैं तो करता हूं, आप भी कर देना। चलिए अब देखिए बड़ा बदलाव क्या आया है 1 टू 5 में। देखो 1 टू 5 के SYLLABUS में भी बदलाव आया है और 6 टू 8 के SYLLABUS में भी थोड़ा बहुत चेंज देखने को मिलेगा। एग्जाम देखिए आपका अगस्त 2014 में हो जाएगा। और मैं देखो ये जो बातें हैं ये टेंटेटिव है, मैं तो जेएसएससी का या फिर जैक का या फिर सरकार का कोई नुमाइंदा हूं नहीं, मैं ये अनुमान के आधार पर बता रहा हूं अगस्त 2014 में परीक्षा होगी। एक महीना तो यहाँ पे फॉर्म भरने के लिए टाइम दिया ही जाता है। तो ऐसे में आप तैयारी करके रखना कि आप लास्ट जुलाई में भी आपका एग्जाम हो जाए, लेकिन मुझे जहां तक लग रहा है अगस्त से पहले ये एग्जाम होने वाला है नहीं। अब देखिए यहाँ जो बातें लिखी गई, हंसना मत, कोई हंसेगा नहीं इनकी बातों को देखकर, क्योंकि इन्होंने लिख रखा है कि ये हर साल JTET कराएंगे और हर बार ये लिखते हैं। पीडीएफ थोड़ी सी ब्लर है, इसके लिए तो मैं माफ़ी नहीं मांगूंगा क्योंकि ये पीडीएफ शायद, शायद जो है लीक कराई गई है। यहाँ से देखिए 15/6/2024 को ये जो है जारी किया गया है। अब फाइनली जो है 18 को ये बाहर आ सका है, 19 को ये बाहर आ सका है, ठीक है। अब यहाँ पे देखो क्या बातें लिखी गई है वो ध्यान से आप समझना। इसका नाम, संक्षिप्त नाम और जो विस्तार है वो क्या होगा, तो यहाँ से देख लीजिए, झारखंड शिक्षक पात्रता परीक्षा या फिर आप शॉर्ट में इसे JTET कहते हो, JTET के नाम से ये जाना जाएगा। और 2022 में ही जो है ये बनाया गया है, तो दो, JTET 2022 के नियमावली से ये जाना जाएगा, ठीक है। ये सब जानने की जरूरत नहीं है आपको, बस मैंने ऐसे ही बता दिया। ऑलराइट, अब यहाँ से देखिए यहाँ पे क्या-क्या बातें लिखी गई है वो आप ध्यान से समझना। देखो जो प्रारंभिक विद्यालय में पढ़ाते हैं सहायक आचार्य के तौर पर, उनको ये पास करना जरूरी है। ये पास करना, देखो विशेष प्रशिक्षित सहायक आचार्य की परिभाषा निम्नलिखित है, यानी कि विशेष यानी कि स्पेशल बच्चों को पढ़ाने वाले के लिए जो है उसके लिए भी यहाँ पे एग्जामिनेशन कंडक्ट कराया जाने वाला है। आगे देख लेते हैं, झारखंड शिक्षक पात्रता परीक्षा 2019 के अध्याय 2 के नियम के अनुसार, देखो ये इसी को लेकर मैं आपको बोल रहा था कि हंसो आप, प्रत्येक वर्ष परीक्षा की परीक्षा को जो है आयोजित किया जाएगा। असंभव वाली बात है, अगर इतना ही हुआ रहता तो अभी तक 2012 और 2016 में ही इसका जो है पेपर हुआ है कंडक्ट झारखंड में। इन दोनों पेपर को लेने के लिए यहाँ से मेरी ईमेल आईडी देख लो, yourmithunsingh@gmail.com पे आप मुझे मेल कर सकते हो। इंस्टा पे हो then do follow me at the rate I Mithun Singh, वहां से जो है JTET के पुराने पेपर आप देख सकते हो, एग्जामिनेशन में आपके लिए बेनिफिट रहेगा। शिक्षक पात्रता परीक्षा में कौन-कौन शामिल हो सकता है, तो देखिए न्यूनतम 50% अंकों के साथ ग्रेजुएशन जिसने करा है या फिर बीएड जिसने करा है वो यहाँ पे अप्लाई कर सकता है। क्लियर है? आगे देखिए, उच्च प्राथमिक विद्यालय यानी कि कक्षा 6 से 8 के लिए जो है 2 वर्ष का डिप्लोमा अगर आपने कर रखा है, देखो 1 टू 5 या 6 टू 8 के लिए जो है जिन्होंने बीटीसी झारखंड में डीएलएड बोलते हैं वो आपने कर रखा है तो भी आप यहाँ पे एलिजिबल हो जाते हो 50% के साथ। लेकिन अगर आप ओबीसी एससी एसटी से आते हो तो आपको, या फिर पीडब्ल्यू से आते हो तो आपको जो है कैटेगरी के वाइज जो है कम नंबर में भी आपका काम बन जाएगा। क्लियर है यहाँ तक? वही सारी बातों को यहाँ पे लिखा गया है। 4 साल का भी जिन लोगों ने एनसीईआरटी या किसी और संस्थान से ग्रेजुएशन प्लस बीएड किया है वो भी यहाँ पे एलिजिबल हैं। आगे देख लीजिए, झारखंड शिक्षक पात्रता परीक्षा। देखो एक और बात है, अगर आपको साइंस की SYLLABUS, ठीक है, साइंस की SYLLABUS यानी कि 6 टू 8 के साइंस के SYLLABUS या फिर एसएसटी का SYLLABUS चाहिए होगा तो नीचे कमेंट करके आप लिखोगे। अगर वन टू फाइव का चाहिए होगा तो वन टू फाइव लिखोगे, अगर आपको एसएसटी का चाहिए होगा तो एसएसटी लिखोगे। तो देखिए इस पर जल्दी ही जो है मैं वीडियो बनाने वाला हूँ, कल या परसों तक ये वीडियो आ जाएगी जिसमें SYLLABUS को बिल्कुल पॉइंट वाइज समझेंगे। अब देखिए गणित और विज्ञान शिक्षक से किसे परिभाषित परिभाषित किया गया है? स्नातक प्रतिष्ठा के रूप में निम्नलिखित विषयों में किसी एक विषय से, किसी एक विषय के रूप में निम्नलिखित विषयों में से किसी दो विषय के साथ जो है ग्रेजुएशन करा, यानी कि आपने ग्रेजुएशन में कोई भी ऑनर्स रखा है फर्क नहीं पड़ता है, दो सब्जेक्ट आपको जो है अगर आपने ग्रेजुएशन से करा है तो आप गणित एवं विज्ञान शिक्षक बन सकते हो। जैसे कि अगर मैथ बन के टीचर बनना चाहते हो तो गणित और भौतिकी या फिर रसायन शास्त्र, तीनों में से कोई एक। अब यहाँ देखो लो रसायन शास्त्र, देखो जेडबीसी इसे बोलते हैं, इस ग्रुप को जेडबीसी बोला जाता है, जूलॉजी, बॉटनी और केमिस्ट्री, इन तीनों में से कोई एक अगर आपने कर रखा है तो भी आप साइंस टीचर कहे जाओगे। क्लियर है। अब देखिए यहाँ पे कुछ और बातें बताई गई है क्वालिफिकेशन के बारे में। यहाँ पे बोला गया है कि आपको न्यूनतम तीन वर्षीय स्नातक यानी कि तीन साल का ग्रेजुएशन अगर आपने करा है और प्लस टू में यानी कि इंटर में या फिर शॉर्ट में बोलूँ आईएससी में गणित, भौतिकी, रसायन यानी कि पीसीएम या फिर पीसीबी, यहाँ पे वनस्पति विज्ञान और जीव विज्ञान है, बायो जिसे बोलते हो आप, तो, तो इन ग्रुप में से किसी दो सब्जेक्ट से अगर आपने पास किया है तो ही आप एलिजिबल होगे। ठीक है, कोई बात नहीं है, देख लेंगे। अब एसएसटी टीचर के लिए आप आ जाइए। एसएसटी टीचर के लिए जो दो सब्जेक्ट चुनना है वो है एक इतिहास, भूगोल, राजनीति यानी कि पॉलिटिकल साइंस, अर्थशास्त्र यानी कि इकोनॉमिक्स, समाजशास्त्र सोशोलॉजी, लेखाशास्त्र यानी कि जो जो कॉमर्स वाले बच्चे हैं वो भी यहाँ पे एलिजिबल हो जाते हैं। और उसके बाद देखो बिजनेस स्टडीज है, यहाँ पे व्यापार अध्ययन लिख दिया इन्होंने। आगे देखिए, अब ये जो है फिफ्टी परसेंट के साथ आप यहाँ पे बन सकते हो। आगे देखिए यहाँ पे लैंग्वेज टीचर, भाषा शिक्षक के लिए क्या बोला गया है, भाषा में जो है ग्रेजुएशन अगर आपने कर रखा है, चाहे वो अंग्रेजी हो या फिर हिंदी हो, अब इसके साथ जो है अतिरिक्त विषय के रूप में आपका जो है क्या होना चाहिए, संस्कृत होना चाहिए, उर्दू होना चाहिए, फारसी होना चाहिए, उड़िया, बंगला। तो देखो ये जो ये जो टेंट्रम है ये थोड़ा सा दिक्कत हो गया। भाषा शिक्षक यहाँ पे जिन्होंने ग्रेजुएशन करा है वो हिंदी या इंग्लिश के साथ अतिरिक्त विषय के रूप में ये कोई सब्जेक्ट यहाँ पे झारखंड में बहुत कम, मैं एक बात बोलता हूँ, रेयर ऑफ रेयरेस्ट वाले कैटेगरी में ये आएगा, रेयर ऑफ रेयरेस्ट वाले कैटेगरी में ये आएगा कि किसी का बंगला भी हो और हिंदी भी उन्होंने ग्रेजुएशन से कर रखी हो। तो भाषा शिक्षक नहीं, आपको एसएसटी टीचर ही बनना होगा। बहुत बुरी बात है, खैर कोई नहीं, जो सच है वो मैंने आपको बता दिया। आगे देखिए, अब इसे हम लोग रहने देते हैं। अब देखो सीधे सीधे मैं आपको समझा देता हूँ जो चीज़ें यहाँ पे आई है। अब देखो ये बोला गया है कि अगर आप किसी क्षेत्रीय भाषा के लिए अप्लाई करने के लिए जा रहे हो, जैसे खोट्ठा, कुरमाली हो, खड़िया, तो उसके लिए आपको क्षेत्रीय भाषा इंटर या मैट्रिक के अकॉर्डिंग जो है पास होना जरूरी है, उत्तीर्ण होना जरूरी है, अदरवाइज आप यहाँ पे टीचर नहीं बन पाओगे। ठीक है, मैट्रिक या इंटर दोनों में से जो है काम आपका बनेगा उसी के अकॉर्डिंगली। ऑलराइट, आगे देखिए कुछ और बातें यहाँ पे बताई गई है। देखो, झारखंड शिक्षक पात्रता परीक्षा अध्याय दो के नियम में क्या बातें बताई गई है। क्लास वन टू फाइव के लिए आयोजित शिक्षक पात्रता परीक्षा के अनुरूप अगर मिनिमम 50 परसेंट के साथ ग्रेजुएशन और बीएड अगर आपने किया है तो इसके साथ जो है आपको अनुमति दी जाएगी। विशेष के लिए देखिए, याद रखिएगा, ये विशेष स्पेशल एजुकेटर के लिए है, नॉर्मल बीएड के लिए नहीं है। I repeat, this is only for BEd या फिर बीएड स्पेशल। यहाँ पे एक सेकंड, यहाँ पे इन्होंने लिख रखा है एक वर्षीय बीएड। देखो यहाँ पे फिर ये विवाद में फंसने वाले हैं। छह मास का जो है अपने खर्च पर आपको जो है छह माह का जो है ब्रिज कोर्स उत्तीर्ण करना अनिवार्य होगा। तो मैं आप लोगों को सलाह दूंगा, बीएड वाले किसी भी हाल में आप लोग जो है ब्रिज कोर्स मत करना। अब नीचे कमेंट सेक्शन में लोग मुझे ट्रोल करना शुरू करेंगे कि तुम गलत सलाह दे रहे हो। अच्छी बात है, आपको अगर करना है कर लीजिए, मुझे कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन सुप्रीम कोर्ट का भी डिसीजन का सम्मान थोड़ा होना चाहिए। और मुझे लग रहा है कि आप लोग फिर केस वगैरह करोगे तो कर लीजिए, मुझे प्रॉब्लम नहीं है। मुझे जो जानकारी देनी थी मैंने आपको जानकारी दे दी। आगे देखिए, आगे जो बातें बताई गई है वो हम लोग देख लेंगे कुछ और चीज़ों को। देखिए, इसका नोटिफिकेशन के बारे में बताया गया है कि ये जो है समाचार पत्र वगैरह में जो है इससे संबंधित सूचना दी जाएगी और ये सूचना कब मिलेगी तो बहुत जल्द, I repeat बहुत जल्द हो सकता है कि वीडियो रिलीज हो और नोटिफिकेशन भी आ जाए, तो इसके लिए आप तैयार रहें मेंटली और जो तैयारी करनी है वो आपको कर लेना है। अब देखो यहाँ पे बताया गया कि झारखंड शिक्षा परियोजना परिषद रांची के अंतर्गत जो पारा टीचर काम कर रहे हैं, अगर उनकी उम्र सीमा अधिकतम अंठावन साल है तो भी वो इस एग्जामिनेशन में शामिल हो सकते हैं। सभी अभ्यर्थियों को पिछली पात्रता परीक्षा एवं आगामी पात्रता परीक्षा के बीच के अंतराल में एक वर्ष छोड़कर अधिकतम सीमा में जो है छूट प्रदान की जाएगी। ये पुराने लोगों के लिए है, मोहनजोदाड़ो वाले लोगों के लिए आपको टेंशन नहीं लेना है। आगे देखिए, यदि जेटेट की परीक्षा 2015 में होने के उपरांत द्वितीय परीक्षा 2020 में हो तो एक वर्ष आपको जो है उम्र सीमा में छूट दी जाएगी और अधिकतम चार वर्ष की छूट जो है आपको मिलेगा। खैर आपके काम की है नहीं। आगे देखिए यहाँ पे जो बातें बताई गई है। अब देखो EXAM PATTERN, SYLLABUS और EXAM PATTERN को यहाँ डिस्कस किया गया। क्लास वन टू फाइव के लिए जो है दो घंटा तीस मिनट जो है दिया जाएगा एग्जाम के लिए, सिक्स टू एट के लिए तीन घंटा का समय मिलेगा और जो दिव्यांग बच्चे हैं, दृष्टिबाधित बच्चे हैं, उनको तीस मिनट का अलग से टाइम मिलेगा। ऑलराइट, चलिए आगे देखते हैं। अब इसी तरह से जो है कुछ और बातों को बताया गया है कि क्लास वन टू फाइव के लिए दो घंटा तीस मिनट, फिर वही बातें हैं, इसे हम लोग रहने देंगे, इसे नहीं पढ़ना है। आगे आगे देख लेते हैं। ये देखो अब जो है अब आपके काम की बात आ गई है। अब यहां से देखिए ध्यान से क्या बातें बताई गई है। भाषा वन में और उर्दू भाषा वगैरह जो है यहाँ पे लिखा हुआ है, ठीक है। ये पर्यावरण अध्ययन भी इन्होंने रखा है, लेकिन ध्यान देने वाली बात है, देखो अब भी जो ये SYLLABUS था ये बदल गया है, ये नहीं पढ़ना है। I repeat, यहाँ जो है इसे नहीं पढ़ना है। देखो ये पुराना वाला पैटर्न था, न्यू पैटर्न इस तरफ लिखा गया है। यहाँ से देखो ये न्यू पैटर्न है, देख लो प्रतिस्थापित यानी कि जिसे बदल कर लिखा गया है। सीडीपी यानी कि बाल विकास को जो है 30 नंबर पूछा जाएगा, मैक्सिमम 30 नंबर आप ला सकते हो, ठीक है जी। आगे देखिए, सहायक आचार्य और विशेष प्रशिक्षित सहायक आचार्य के लिए, स्पेशल एजुकेटर के लिए हिंदी और अंग्रेजी में जो है 15-15 प्रश्न पूछे जाएंगे। 30 नंबर टोटल यहाँ पे आपको 30 क्वेश्चन 30 नंबर के लिए मिलेगा। आगे देखिए, जो उर्दू या फिर उर्दू और इंग्लिश का कॉम्बिनेशन के साथ जाना चाहते हैं उनके लिए भी 30-30 नंबर का ही ये रहने वाला है। और भाषा 2 में जो है, जो भाषा 2 है वो आपका खोरठा वगैरह जो है, कुरमाली है, संथाली है, पंचपरगनिया है, उसके लिए 30-30 नंबर का एग्जाम यहाँ पे दिया जाएगा, ठीक है। गणित 30 नंबर का पूछा जाएगा और पहले पर्यावरण ईवीएस पूछा जाता था, ये नहीं पूछा जाएगा, अब आपसे जीके पूछा जाएगा, स्टैटिक्स जीके पूछा जाएगा, ठीक है। 150 नंबरों का ये पेपर रहा। अब देखिए ये सिक्स टू एट के लिए पेपर होना चाहिए, मुझे तो लग रहा है, खैर देख लेते हैं हम लोग इसे। जी हाँ बिल्कुल सिक्स टू एट का पेपर है ये। फिर से यहाँ से ध्यान से देखिए, ये वर्तमान प्रावधान है और ये प्रतिस्थापित ये है, ये वाला सही है, ठीक है। ये वाला क्या है, ये करेक्ट है, पुराने वाले SYLLABUS को नहीं देखना है, ठीक है। अब देखिए 250 से नहीं बल्कि यहाँ पे भी 150 अंक ही कर दिया गया है। सीडीपी के लिए 150 अंक, 30-30 नंबरों का प्रश्न पूछा जाएगा, ठीक है। हिंदी अंग्रेजी 15-15 प्रश्न रहेंगे और उर्दू के लिए उर्दू और इंग्लिश से तीस तीस प्रश्न, पंद्रह पंद्रह प्रश्न यानी कि तीस तीस नंबर का ये सवाल रहेगा। पीडीएफ थोड़ी सी गड़बड़ है, माफी चाहता हूं फिर से, जेटेट सॉरी जैक के वेबसाइट पर ये फिर से आएगी। आगे देखिए, और जो आपका प्रशासनिक सुधार राजभाषा है उसके लिए तीस, तीस नंबर का जो है क्वेश्चन पूछा जाएगा, खोरठा कुरमाली अंगिका वगैरह के लिए। आगे देखिए, विज्ञान शिक्षक अगर आप बनना चाह रहे हो तो गणित और साइंस से तीस तीस के प्रश्न पूछे जाएंगे, जो कि होगा 60 नंबर, 60 ही मैक्सिमम आप ला सकते हो। अगर आप एसएसटी टीचर बनना चाहते हो तो 60-60 नंबर आपको यहाँ पे बिल्कुल सीटेट वाला SYLLABUS है, बट वन टू फाइव में जीके को ऐड कर दिया गया है, पर्यावरण को tata bye bye, but completely पर्यावरण को वाइप आउट नहीं किया गया है, जीके में ही पर्यावरण शामिल हो जाएगा, कुछ प्रश्न पर्यावरण के पूछे जाएंगे। आगे देखिए, भाषा शिक्षक के लिए 60-60 नंबर का जो है आपका भाषा ही होगा, ठीक है। आगे देखिए, अब जो इंपॉर्टेंट बातें हैं वो मैं आपके साथ साझा करता हूं। वीडियो के लेंथ 14 मिनट की हो गई, मैंने चेक कर लिया है, मैं अब ज़्यादा समय बिल्कुल नहीं लूंगा। जो इंपॉर्टेंट बातें हैं फिर से आप सभी को बता देना चाहता हूं। देखिए, यहाँ भाषा शिक्षक बनने के लिए जो समस्या दी गई है वो मैं आपके साथ साझा कर देता हूं। देखो, अगर आप भाषा टीचर बनना चाहते हो, लैंग्वेज टीचर बनना चाहते हो, उनके लिए समस्या क्या है, हिंदी अंग्रेजी के साथ अतिरिक्त विषय के तौर पर ग्रेजुएशन में स्नातक उत्तीर्ण में जो है संस्कृत, उर्दू, फारसी, उड़िया, बंगला, संथाली, मुंडारी, हो, खड़िया, कुड़ुग या फिर उरांव, कुरमाली, खोरठा, नागपुरी या पंचपरगनिया में से कोई एक होना चाहिए। तो लैंग्वेज टीचर झारखंड में कितने बनेंगे? देखो, मैं बार बार कहता हूँ, नियमावली ऐसी बनाओ कि सभी पे लागू हो जाए। ये नियमावली कहाँ तक लागू होगी I really don't know, और ये नियमावली कहाँ तक लीड करके जाएगी, किसे फायदा पहुंचाएगी, भगवान जाने, अल्लाह जाने, मुझे नहीं पता। मैंने जो एज इट इज था समझाकर आपको बता दिया। अब देखो वीडियो यहाँ तक अगर आपने देख ली है तो देखिए ओनली 500 में, और अभी मेरे पास नोट्स नहीं है, आप मेल वगैरह करके रखना, मैं आपको रिप्लाई कर दूंगा। मुझे 15 दिनों का वक्त लगेगा नोट्स बनाने में। पाँच सौ रुपये में आपको नोट्स मिल जाएंगे मेरे हैंड रिटन नोट्स, जिसमें आपको सीडीपी कवर हो जाएगा, जिसमें आपके लिए जीके कवर हो जाएगा, हिंदी इंग्लिश कवर हो जाएगा आपके लिए, ठीक है, हिंदी इंग्लिश कवर हो जाएगा और खोट्ठा भी आपका कवर हो जाएगा। जिनका खोट्ठा है उन्हीं लोगों के लिए खोट्ठा का SYLLABUS, आई मीन खोट्ठा का जो है नोट्स प्रोवाइड किया जाएगा। तो जिनको चाहिए होगा, या फिर गणित भी इसमें मैथ भी शामिल कर लो, मैथ के भी कुछ ट्रिक्स वगैरह आपको मैं दे दूंगा। तो जो लोग भी जुड़ना चाहते हैं पाँच सौ रुपये में ये नोट्स मुझसे परचेज कर सकते हो। यहाँ से मेरी ईमेल आईडी देख लो, yourmithunsingh@gmail.com पे आप मुझे मेल कर सकते हो। If you on Instagram then do follow me at the rate I Mithun Singh. Mail कर लीजिए और इंस्टा पे हो तो वहाँ पे भी फॉलो कर लीजिए, क्वेश्चन आप पूछ सकते हो। मैं आपको फिर से बता दूं, 15 से 20 दिनों का वक्त मुझे लगेगा और मैं पुराने नोट्स आपको नहीं देना चाहता। नए SYLLABUS के अकॉर्डिंग मैं आपको चीज़ें नई, जो नई हुई है उसके अकॉर्डिंग आपको मैं SYLLABUS देना चाहता हूँ, कंटेंट देना चाहता हूँ। तो मेक श्योर जिनको लेना है वो जुड़ सकते हैं, जिन्हें नहीं लेना है कोई बात नहीं, आप खुद से सेल्फ स्टडी करिए, अच्छे से पढ़िए। चलिए मिलते हैं किसी और वीडियो में। वीडियो को यहाँ तक देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत शुक्रिया। Have a good day.